तेरी बीणा का मुझे तार अगर मिल जाए और फिर तार में जनकार अगर मिल जाए ये तो दरिया है समंदर भी पार कर लूँगी तेरे आशीश की पतवार अगर मिल जाए वही आशीश जो केदारनात की गुफाओं में एक तपस्वी को मिला वही आशीश जो काशी विश्वनात में एक चौकिदार को मिला वही आशीश जो गंगा मैया की धारा को स्वच कर एक चायवाले को मिला और वो हमारे देश के यशश्वी प्रधानमंत्री है इसी आशीश क कामना के साथ नमस्कार मैं हूँ अनामी का जैनंबर स्वागत करती हूँ आप सभी का हिंदुस्तान के नंबर वन न्यूस चैनल जी न्यूस पर चल रहे आपके पसंदीदा कारिक्रम जिसका नाम है कवियुद्ध 2019 में कि राष्ट्रवाद की प्रीत है मन की बातों का गीत है ये जीत नहीं दल की किसी ये तेरी मेरी जीत है तो हमारी इस जीत में समलित यहाँ पर जितने लोग मुझे देख रहे हैं यही हमारा पहला टॉपिक है हम देख रहे हैं कि हमारे देश को किस हाथों में सौपा गया है वो हाथ जिने हम दिल से प्यार करते हैं इसी टॉपिक को लेकर हमारे बीच ये कवी एकत्रित हुए हैं उपस्तित हुए हैं तो आईए मैं लेकर के चलती हूँ उनकी और जिनका नाम है आदेनिया अनेल अग मोदी जी के लिए जोड़दार कालिया बॉड़ाए हैं तर आपकर देश का घ्रार किया कि मावाप के संग दुनिया में जिसने दगा किया अखिलेश जी को देख लो उडा दी धज्जियां अखिलेश जी की देख लो उडा दी धज्जियां मा की अशीश लेके आये थे शिरी मोदी मा की दुआओं ने उन्हें पीयम बना दिया मेडिया वालों ने पूछा कल के मोदी जी आपके साथ देश में कौन-कौन था शायद वो कुछ ऐसी बात पूछना चाहरा था जिसका उत्तरों ने चाहता था कि यह उत्तर दें लेकिन मोदी जी ने क्या उत्तर दिया सुनिएगा के सीमा पे खड़ा देश का जवान साथ है व्यापारी साथ है मेरे किसान साथ है हिंदू है साथ मेरे मुसल्मान साथ है मैं क्या बताऊं पूरा हिंदुस्तान साथ है क्या बताऊं वाबाबाबाबाबा के मोदी के आते ही मुझे पतनी ने बुलाया ऐसा ना होके नोटों का हो जाए सफाया मैंने कहाब पहले वाला चेंज हो गया खाते में देखो 15 लाख तो नहीं आया लो चांधे बात के लिये अब तो काशी का बाद हूंड़ा यहां तर। करनाल बाई पास पे कोई धाबा धूंद लो अन्ना का लोक पाल अब पुरा ना हो चुका धरने के लिए कोई नया बाबा धूंद लो और एक बात और आई साहब पूरे देश में निकल के आई कि अब क्या होगा स्वागत है सीमा पे है पहरेदार देश में है चौकीदार चोर सोच नहीं लगे अब धंदा ठप हो गया सीट एक आई नहीं चाटा भी फिरी में पड़ा खासी वाला फिर से गले में कफ हो गया सीट एक आई नहीं चाटा भी फिरी में पड़ा खासी वाला फिर से गले में कफ हो गया गठ जोड करके भी फायदा हुआ ना कोई धर्म जात वाली निती का इनफ हो गया चलो मम्मी किसी और कंट्री से ट्राई करें भारत में मोदी को हराना टफ हो गया बहुत बढ़िया क्या काफिये लेकर आएं बहुत जोरदार तालिया एक बार आदेनिया अंगिल अग्रवंशी जी के लिए बहुत शांदार उन्होंने कावे पाट किया आईए बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे की ओर और मैं जिन्हें आवाज देने जारी हूं उनके ब बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का और चार चार पंक्तियों से अपनी बात कहती हूं सुनिये गार कि कोई जिद कोई अहंकार यहां कब चलता जूटा वादा भी कोई बार बार कब चलता यह जो जनता है बड़ी जल्दी समझ जाती है अस्मिता पर यहां कोई प्रहार कब चलता और सुनिये गार कि साठ सालों का पका है बिकार रहने दे बड़े घोटालों के तीमारे दार रहने दे हजारों लोग मरे तू कहे हुआ तो हुआ तू ही रख ले ये 72 रहने दे और एक घनाक्ष्री पढ़ती हूं सुनियेगा कि जाडू ने प्रयास किया पंजा संग लग जाए लालू जी के लाल लाल टेन लेके आ गए ममता की त्रण मूल दंगों में रही थी जूल देखती थी जनता ये कैसे घन चागए देखृती थी जनता ये कैसे घन चा गए चंद्रबाबु भाग पड़े कैसे भीवी पक्ष अड़े चतुराई चाल ढ़ाल तेवर दिखा गए टुकड़े करेंगे देश के महा अधम लोग पापीयों के पाप इवी एम में समा गए एक चंद और छोटा सा समर्पित करती हूं सुनिएगा बहुत बढ़िया कि बुआ और बबुआ का खेल बड़ा तगड़ा था योगी जी के राज की कहानी बेमिसाल थी खालिया था लोक तंत्र पहले ने चोड़ कर बबुआ महान था तो बुआ माला माल थी जानिता ये भाप रही थी वीचारवान बन सोचे ओं समझती वी दूशकों के चाल थी आखिर में चुन दिया भ्रश्टाचार धुन दिया अब के इलेक्शन में अच्छी सुरताल थी बहुत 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 है बहुत क्या पात है जोटम þातलिया पीती अे तेरे अंदाज में अंदाज मिलाती हूँ प्रीती जी तेरे अंदाज में अंदाज मिलाती हूँ आप सब की अनुमती हो तो मैं अपनी आवाज मिलाती हूँ कि मैं इनकी आवाज के बाद मैं अपनी बात भी आप तक पहुंचा हूँ कि लोकतंत्र के हत्यारों को सबक सिखाया जनताने किसी और के बसकी कहा था? कि लोकतंत्र के हत्यारों को सबक सिखाया जनताने लोकतंत्र के प्रहरी वाला फर्ज निभाया जनताने पंजाहा थी साइकल जाडू आस सभी की बिखर गई लोक तंत्र के मंदिर में फिर कमल खिलाया जनता ने कि बन गई जनता की सरकार हो बजाओ तालिया आया फिर से चौकीदार हो बजाओ तालिया आप सुने कि जनादेश को मान लिया है जनता का आदेश राष्ट भक्त के हाथ में सौफा फिर से प्यारा देश सज गया दिल्ली का दर्बार हो बजाओ तालिया आया फिर से चौकीदार हो बजाओ तालिया आया फिर से चौकीदार हो बजाओ तालिया और एक बात कहती हूं कि राजनीती में प्रियंका से एक भी दाओ न छुका कि जान फूक ने आई थी पर पाटी को ही फूका कांग्रेस करती हाहाकार हो बजाओ तालिया चौकीदार हो बजाओ तालिया और आपको लेकर के चलती हूं भोपाल की ओर जरह देखिएगा कि भगवा को आतंक बताया तुमने दिग्गी राजा कभी न सोचा होगा ऐसा बज जाएगा बाजा कभी न सोचा होगा ऐसा बज जाएगा बाजा की सन्यासं से हो गई हार बज यह बज जाओ तालिया सच गया दिली का दर्बार हो बज आएग बात कहती हूं कहीं आपकी रास्ट भकती निकल के आए तो मुझे जरूर बताइएगा कि जिसने भारत के बटवारे का पाला मनसूबा लोक तंत्र की जमुना में वो दुष्ट कनहिया ढूबा उस पर लाखों है धिकार हो बजाओ तालिया आया दिन्ली का दर्बार हो बजाओ तालिया और कहती हूँ कि बात बात पर जो दुनिया को करता था खामोश पतनी के संग्षत्रू घंके उडगे पूरे होश कि पतनी के संग्षत्रू घंके उडगे पूरे होश विभीशन जैसा था गदार हो बजाओ तालिया और आपने सुना होगा कि अल्टीमेटली आखिरकार एक इस्तीफा देने की बात आई कि पपू पपू कहते थे सब था दिमाग में लोचा इस्तीफा देने का तुमने बड़ी देर में सोचा अब तो हो गया बंता धार हो बजाओ तालिया और चलते चलते एक बात कहते हूँ कि हमारे माननिय प्रधान मंत्री जी जब यहां आ गए है तो कहीं न कहीं आपके दिल में एक बात होगी कि अब वो क्या करेंगे तो पहला उनका जो काम है जो उन्होंने ठाना होगा मैं कलतना करती हूँ कलतना क्या है यह सच ही होगा जो आप तक पहुँचाती हूँ सुने बुरा समझो भला समझो यही नगमा सुनाएंगे क्या बात है कसम जो राम की खाई उसे अभी निभाएंगे ठुमकती चाल पर उनकी जहां बाजी थी पैजनिया के अपने राम का मंदिर वही पर हम बनाएंगे के अपने राम का मंदिर वही पर हम बनाएंगे के अपने राम का मंदिर वही पर हम बनाएंगे अखाँ कूलें है था आउयो एस आवाज को थोड़ा और अंदास देते हैं और उस अंदास को देते देते आघाल से अंजाम तक पहुचते हैं मेरा मतलब है हम अरैया से स्वागत करने वाले हैं आपकी तैलियों के साथ आधर निया मिल्याे अंजाम जी का एक बार जोर गया और उन्निस में भी अपना मोदी सिंगहासन पर क्या बात है बहुत बढ़िया गंगा जी से आया था लगता बवाल से आया है और अब की कितना तांडव होगा महाकाल से आया है जैसे ही एलेख्शन खत्म हुआ मदगर ना समाप थूई एक तरफ तो यह नीज चल रही थी मोदी जी इतने हैभी भामत के साथ आगए यह हो गए और उसी समय हमने जब टीवी खोल करके देखा तो सबसे पहली निज क्या सुनाई पड़ी उसको भी दो पंक्तियों में सुना उठा लेना अगर मोदी जी का यही परिचे हो कितना ताकतवर हुआ अपना हिंदुस्तान कितना ताकतवर हुआ अपना हिंदुस्तान मूसा को भूसा भरा पहले दिन स्रीमान अच्छा है अभी नंदन यूपी की एक EVM, EVM में बड़ी छेड़ छाड़ हुई तो एक दुखी EVM थी छिड़ी हुई वो योगी जी के यहां पहुंची क्यों सर आपने तो आप्रेशन रूमियों किया हुआ है अप्लीकेशन लेकर पहुंची थी वहां पहले से एक मत पेटी बैठी मिल गई मत पेटी अब उसने पूछा EVM से कहा जा रही हो बैना बोले मुझे छेड़ा गया है मत योगी जी को एप्लीकेशन देने जा रहा हुआ है क्या बात है अब मत पेटी ने EVM से क्या कहा होगा सुनिएगा और आनन लीजिएगा वागत है वाँ भाग अभागों का भरकर में हफ्तों तक घुट जाती थी कभी कुए में फेकी जाती और कभी कुट जाती थी कभी कुट जाती थी और तू तो बस छेड़ी जाती है प्यारी बहना EVM मुझसे पूछो में मत पेटी गुंडों से लुट जाती थी मुझसे पूछो ओ प्यारे राहुल बुजर्ग मम्मी को और कितना सताओगे तुम जोटा न पाए हो आप बहुमत बहु कहां से ले आओगे तुम बहुत बढ़िया आप प्यारे राहुल हमें अंदेशा नहीं था पिंकी के हाल ऐसे बेहाल होंगे जो नाक दादी से मिल रही है वो नाक ऐसे कटाओगे तुम अंदेशा नहीं अज़ा आप बात बढ़िया अच्छा है और आखरी बना के जीरो था जीरो से उनके तो ग्यारा हो गए और हमारा पड़ोसी विचारे घर में पांच सांसत थे दो ही रहे गए तब यह शेर सुनियेगा कि बना के उल्लू बुआने बबुआ को चित किया है लोचार खाने मगर बुआब इन हाथियों को कहां से चारा खिलाओगे तुम जो जूले पर द्रोह के बढ़ा रहे थे पैंग आकर गिरी जमीन में टुकडे टुकडे गैंग और काम नहीं आया कहीं गठ बंधन का खेल उड़ते ही जट गिर गया रावल का रावेल यही हमारा टॉपिक है और इस टॉपिक पर बहुत सारी बाते लेकर के हमारे बीच यह कवी उपस्तित हुए आईए हम बढ़ते हैं प्रीती जी की ओर प्रीती जी अपनी बात से आप तक अपनी कविताएं पहुचाएंगी अपनी बात को कविता का रूप देंगी और उसके लिए आप एक बार जोरदार तालिया बजाएंगे और उन्हें आमन प्रम देंगे बहुत बहुत धन्यवादा नामिका जी जन्ताने मोदी सरकार को उपहार दिया जन्ताने और सुनिएगा कि देश के रक्त में बलिदानी मर्म जिन्दा है हिलाज जीवित है वो आखों में शर्म जिन्दा है इन चुनावों के ये परिनाम बताते हैं हमें देश में सत्य का एहसास नर्म जिन्दा है देश में सत्य का एहसास नर्म जिन्दा है चार पंक्तियों और सुनिएगा कि सारी दुनिया में बड़ा लोक तंत्र है अपना चुनावा योग भी सचा स्वतंत्र है अपना ये विजय श्री समूच देश को मुबारक हो मिलके जीना मिलके रहना भी मंत्र है अपना और एक छंद से आप सभी को जोडती हूं सुनिएगा कि जीत ये सुहानी हुई रुत मस्तानी हुई जिल मे लाया आखो वाला पानी मेरे देश में आतं की सत आते रहे बार बार आते रहे घूमती थी मौत की कहानी मेरे देश में मोधी सरकार ने सजाई जब से बहार पैदा हुए नए बलीदानी मेरे देश में जीत का ये कारण है जूट का निवारण है गुझने लगी है वेदवानी मेरे देश में और एक छंद आपको समर्पित करती हूं सुनिएगा जनताने धर्म है तो चुनी सरकार बड़ी बहुमत पूर्ण है तो देर ना लगाई ये देश की स्वतंत्रता के दाग जो लगे हुए हैं एक ता अखंडता में दागों को मिटाई ये लाल साहे लोगों की की एक जैसा हो विधान काशमीर को भी सही लाइन पिलाई ये विश्व के महान भगवान शिरी राम चंद्र टेंट में न रही भव्य मंदिर बनाई ये बहुत बहुत धन्यवाद आप से बहुत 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 सत्ता की बाची कुंडलियां है तंज समेटी पंक्तियां आमंत्रन उस कलमकार को जिसकी है लोगों ने सोचा पतानी क्या कहा होगा मिरेको बताई उन्हों प्रियंका जीने मैंने ये कही है धेली फोन आया था मेरे पास साड़े ग्यारा बजे सुनो क्या कही उन्होंने के पीम की सीट से जराव ध्यान हटा लो अच्छी सी लड़की देखके परिवार बसालो बहुत कॉंगरेस को विभाजपा में मिला लो अच्छा है थे बाद बढ़िया बुद्धि बढ़िया और जब मोदी जी का ये रिजल्ट आया तो क्या हुआ कौन-कौन लोग परेशान हुए सुनिएगा सावर कौन को खुछ हुए समर्पित करता हो ना में कजिए सुनिएगा जैसे ही खबर आई पीम बने है मोदी महबुबा और सिद्धु की भी खाट ही लने लगी नीरव और मालिया भी घबरा के रोने लगे जीजा जी की सांसे और तेज चलने लगी राहुलोर दिगी वीजे बैंकोक चले गए ममता और मायावती हाथ मलने लगी या तक तो दा रोना अब खुशी और भारत की सेनाओं में एक नया जोश आया अमभानी अडानी जी की बाचे खिलने लगी अमभानी अडानी जी की बाचे खिलने लगी अब सुनो मस्तिवाली आप लोगों के लिए रज के रुलाया अच्छा है बड़ा तरसाया समझ नाया कैसे हराया हम नी जरासी सीटे क्या मागी कर दिया या पूना पूरा सफाया के ना भती जा चला ना बुआ जी चली ना भती जा चला क्या सूर लगाया है ना बुआ जी चली मोदी फिर आ गया देखते देखते कंकरों के जो कंकरों के जो लड्डू बनाए उन्हें कंतरों के जो लड्डू बनाए थे वो अमिशा खा गया देखते, देखते, अच्छा है, जो लड्डू बनाए थे, वो हमिशा खा गया, देखते, देखते, ममता दीदी जी राहुल जी अखिलेश पे, क्या जो लंधा गया, देखते, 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 और ये पंती सुनने वाली है, के मोधी फिर आएगा, उन्हें भी पता था द दिख रहा था उन्हें, पर कहाना गया, देखते, देखते, घर में घुसके जो मारा, पडोसी को यूं, क्या बात है? क्या बात है? तो अलग-अलग विचारों से, आप सब सोच रहे होंगे, कि हमारे सब के विचार अलग-अलग हैं, तो इन विचारों को आईए, कर ले हम मिलकर के एक, लेकिन उसके लिए हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेट